तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि जब गॉड ऑफ डेथ ने अपनी लॉ ऑफ डेथ की पावर का यूज नाइली की तरफ किया था, तब नाइली पहले तो कुछ नहीं कर पा रहा था, लेकिन एक डिवाइन ट्री के आ जाने के बाद वो इजीली उस लॉ की पावर को ऑब्जर्व कर लेता है। तो अब इस पार्ट की स्टार्टिंग जस्ट उसी के बाद से होती है, जहां वो गॉड ऑफ डेथ के दो स्केलेटन हैंड्स के बीच नाइली आ गया था। लेकिन ये बात किसी को नहीं पता थी कि आखिर वो वहां से हटा क्यों नहीं। वो सभी लोग इसी सोच में पड़े हुए थे कि अब गॉड ऑफ डेथ नाइली की तरफ देखकर जोर जोर से हंसने लगता है। साथ ही वो बाकी सबसे कह रहा था कि ये देख लिया मेरे खिलाफ जाने का नतीजा, ये लड़का मेरी लॉ ऑफ डेथ को मुझसे छीनना चाहता था मगर मुझसे जीत ही नहीं पाया। अब इसके बाद वो उन सभी के पास आते हुए कहता है कि देखो अब तुम्हारे सबसे ताकतवर आदमी को तो मैंने मार दिया है, तो क्या अब तुम लोग खुद ही सरेंडर करोगे? इस बात पर अब शियाओयू तो कुछ नहीं कहता क्योंकि उसके मन में भी यही चल रहा था कि आखिर नाइली ने उन स्केलेटन हैंड्स को डॉज क्यों नहीं किया, जबकि वो तो उनसे इजीली बच सकता था। इसके बाद हम देखते हैं कि शियाओयू सोचने में लगा था और वैसे भी सरेंडर कोई ऑप्शन तो था ही नहीं, क्योंकि सिंपल सी बात है वो गॉड ऑफ डेथ वैसे भी सबको पकड़ कर उनकी सोल एनर्जी ही ऑब्जर्व करेगा। इससे अच्छा ही खुद ही लड़कर फैसला किया जाए, तो इसलिए वो सभी एक साथ गॉड ऑफ डेथ की तरफ अटैक कर देती हैं। लेकिन अब ये बात उन्हें भी पता थी कि इससे कोई फायदा नहीं होगा। साथ ही अब असलियत में भी ऐसा ही होता है, क्योंकि हम देखते हैं कि गॉड ऑफ डेथ जैसे ही उन्हें देखता है तो तुरंत लॉ ऑफ डेथ की पावर का यूज करने लगता है, जिसकी वजह से वो लोग अपना एक भी अटैक गॉड ऑफ डेथ पर नहीं कर पाते और नीचे गिरने लगते हैं। अब यहाँ शियाओयू को ये सब देखकर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था। वो तुरंत अपनी तलवार निकालता है और सीधा जंप कर कर गॉड ऑफ डेथ से फाइट स्टार्ट कर देता है। अब गॉड ऑफ डेथ अपनी भी लॉ ऑफ डेथ का यूज करता है और सीधा ही शियाओयू के ऊपर अटैक करने लग जाता है। लेकिन शियाओयू भी अपनी तलवार की मदद से उन सभी बेलों को काटते जा रहा था, मगर अब गॉड ऑफ डेथ अपने अटैक से और तेजी से बढ़ा देता है। हम देखते हैं कि शियाओयू भी अपनी स्पीड बढ़ाकर अभी भी उन बेलों को काट रहा था, मगर अब अपने एक भी अटैक को टारगेट पर ना लगते देख गॉड ऑफ डेथ का बहुत गुस्सा आता है, तो वो तुरंत ही लॉ ऑफ डेथ की पावर का यूज शियाओयू की तरफ करता है। लेकिन यहाँ शियाओयू अपनी तलवार की मदद से उस अटैक को भी बड़े आराम से रोक देता है, मगर इससे गॉड ऑफ डेथ बहुत कंफ्यूज हो गया था। वो सोच रहा था कि आखिर ये हर टाइप के अटैक को अपने स्वॉर्ड की मदद से कैसे रोक पा रहा है। इसके बाद वो शियाओयू के स्वॉर्ड ध्यान से देखता है तो अब उसे पता चलता है कि ये तलवार कोई मामूली तलवार नहीं है, बल्कि इसे फ्रस्टी स्वॉर्ड कहा जाता है और ये अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर मतलब कि है के ट्रेजर में से एक है। लेकिन अब ये देखने के बाद वो और ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है। अब वो कहता है कि ये स्वॉर्ड तुम्हारे पास कैसे आई, ये तो अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर है का ही एक ट्रेजर है और वैसे भी ये तो मुझे पता है कि वो अपने इतना कीमती ट्रेजर किसी मामूली लड़के को देंगे नहीं, और जहाँ तक मेरी नॉलेज है उनका तो कोई लड़का भी नहीं है, तो ये स्वॉर्ड तुम्हें कैसे मिली? लेकिन अब थोड़ा सोच विचार करने के बाद वो सब कुछ समझने लगता है। वो कहता है कि मैं तो सब कुछ समझ गया, लेकिन एक बात तुम भी जान लो, मैं बहुत टाइम से उस पर हमला करने का इंतजार कर रहा था, मगर आज तुम खुद ही चलकर यहाँ तक आ गए हो। तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि तुमने कितनी बड़ी गलती की है। तो अब इतना कहकर वो एक बार फिर से शियाओयू की तरफ अटैक करना चालू कर देता है, लेकिन शियाओयू भी एक बार फिर पहले की तरह उसके सभी अटैक्स को रोकने लगता है। लेकिन अब गॉड ऑफ डेथ के अटैक बहुत ज्यादा होने लगे थे, इसलिए अब शियाओयू को भी उन्हें रोकने में थोड़ी प्रॉब्लम होने लगती है। साथ ही गॉड ऑफ डेथ उन नॉर्मल अटैक्स के साथ कई बार लॉ ऑफ डेथ की पावर का यूज भी कर रहा था, तो इस वजह से उन्हें डॉज कर पाना और ज्यादा मुश्किल हो गया था। अब शियाओयू उस तरह उन्हें रोकते जा रहा था, लेकिन तभी उनमें से एक अटैक की वजह से वो पीछे को धकेल दिया जाता है। और साथ ही जब गॉड ऑफ डेथ एक बार फिर शियाओ की तरफ अपने बेलों से अटैक करता है तो इस बार भी हर बार की तरह शियाओ उनके काटने के लिए अपनी तलवार आगे करता है, लेकिन इस बार इसका कोई फायदा नहीं होता और शियाओ के हाथों में वो बेल लिपट कर उसे पकड़ लेती है। अब इसके बाद गॉड ऑफ डेथ शियाओ से कहता है कि देख लिया, तुम भी मुझसे नहीं बच सकते। वैसे ठीक है, तुमने अच्छी कोशिश की, मगर अब तुम इतने ताकतवर नहीं हो, इसमें तुम्हारी क्या गलती है। लेकिन अब शियाओ को भी बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था, इसलिए अब गॉड ऑफ डेथ शियाओ पर अटैक करता है। लेकिन शियाओ से कहता है कि क्या तुमने बस इतना ही दम है, जिस पर गॉड ऑफ डेथ अपने अटैक को बढ़ाकर उसे कहता है कि तुम पूरी तरीके से बंध चुके हो, लेकिन फिर भी तुम्हें अभी तक अकल नहीं आई। तुम्हें मुझसे इस तरह हारने के बाद तुम्हें मुझसे इस तरह बात करने की जगह मुझसे रिक्वेस्ट करनी चाहिए थी। मगर अब वो बार बार शियाओ यू पर अटैक कर रहा था, जिसके बाद शियाओ यू उनसे कहता है कि अगर तुम में दम है तो मुझे एक बार में ही मार कर दिखाओ ना। लेकिन इस पर गॉड ऑफ डेथ कहता है कि एक बार में बात खत्म करने का क्या मजा है। फिर इसके बाद वो उन सभी आदमियों को अपने अंदर ऑब्जर्व करने लगता है। साथ ही वो कहता है कि जब वो ऐसे ही बहुत सारे लोगों की सोल ऑब्जर्व कर अपनी रियल फॉर्म में आ जाएगा तो उसके बाद वो सीधा हैक मतलब कि अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर से मिलने के लिए जाएगा और शियाओ को भी आजाद कर देगा। अब इतना कहकर वो शियाओ की तरफ एक बार फिर अपनी बेलों से अटैक करता है, मगर इस बार का अटैक बहुत ज्यादा ही पावरफुल था, इस कारण शियाओ को इससे बहुत ज्यादा डैमेज पड़ रहा था। मगर तभी पीछे से स्केलेटन के हाथों में से लाइट निकलने लगती है। इसके बाद हम हाथों के अंदर देखते हैं जहाँ नाइली उसकी बॉडी में से बहुत एनर्जी निकल रही है। साथ ही हम उसके माइंड के अंदर जाते हैं जहाँ पर वो डिवाइन ट्री नाइली की हेल्प कर रहा था लॉ ऑफ डेथ की पावर को पूरी तरह से ऑब्जर्व कर उस पर कंट्रोल पाने की। फिर इसके बाद नाइली अपनी पावर से उन दोनों स्केलेटन के हाथों को हटा देता है और कहता है कि मुझे पता था कि इन दोनों हाथों में लॉ ऑफ डेथ की पावर जरूर से होगी। अब नीचे हम देखते हैं कि शियाओ यू इस वक्त नाइली को देखकर बहुत ज्यादा खुश हो रहा था क्योंकि उसने अपनी पूरी होप खो दी थी। इसके बाद अब नाइली अपनी तीनों लॉ की पावर एक्टिवेट करता है, जहां हमें उसका बहुत कूल सा लुक देखने को मिलता है। हम देखते हैं कि उसके हाथ में वो लॉ ऑफ डेथ थी। अभी वो बहुत गुस्से से गॉड ऑफ डेथ को देख रहा था। फिर इसके बाद वो गॉड ऑफ डेथ से कहता है कि देख लो, अब मैंने तुम्हारी पावर को भी अपना बना लिया है। इसका साफ साफ मतलब यही था कि अब नाइली सक्सेसफुली तीन तरह की लॉ पावर का यूज कर पाएगा। मगर अब इसी के साथ ये पार्ट ये भी खत्म हो जाता है। तो अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर देना और शेयर भी कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.